Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग SSC CHSL exam 2023 के क्वेश्चंस एनालाइज करने वाले, देखने वाले आज के दिन के फर्स्ट शिफ्ट में क्या क्वेश्चन पूछे गए, मतलब फोर्थ ऑफ अगस्त 2023 का फर्स्ट दिन का फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन आज का, ठीक है। तो चलिए देख लेते आज के दिन के क्या क्या SSC CHSL में क्वेश्चन पूछा गया है। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा आज के फर्स्ट शिफ्ट का, तो क्वेश्चन हो जाएगा फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन नंबर वन क्या बोला है, who wrote उत्तरा रामाचरित, ठीक है। उत्तर रामाचरित जो होगा तो ये किसने लिखा है, इस बुक को किसने लिखा है, उत्तर रामाचरित को लिखा है बाबा भूति ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा the revolt of 1857 was started from which place in India, कहाँ से शुरू हुआ है, तो ये हुआ है मेरठ यूपी से, मतलब उत्तर प्रदेश से ये शुरू हुआ है। कब शुरू हुआ है, टेंथ मई से शुरू हुआ है, ठीक है, टेंथ मई 1857 से ये शुरू हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा Sardar Swaran Singh committee is related with which of the following, किससे संबंधित है सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी, तो ये हो जाएगा फंडामेंटल ड्यूटीज। हमारे कितने फंडामेंटल ड्यूटीज है, हमारे 11 फंडामेंटल ड्यूटीज है, ठीक है। इसमें से जो 11th fundamental duties जो ऐड हुए, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में, वो कौन से वो कौन से अमेंडमेंट के तहत हुआ है, वो 86 अमेंडमेंट 2000, 2002 के तहत वो ऐड हुआ था, ठीक है। ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा question number four, which viceroy was responsible for the introduction of the Vernacular Press Act, तो कौन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा लॉर्ड लिटन। कब किया है, 1878 में ये किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा at the time of winter Tusu festival is celebrated in the month of Poush in which state, कौन से स्टेट में, ये एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है, ठीक है, तो ये झारखंड स्टेट का फेस्टिवल होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन सीजीएल में भी पूछा गया था 2023 में, ठीक है, 2022 में ये पूछा गया था एंड सेम एमटीएस में भी पूछा गया था ये क्वेश्चन, तो सेम क्वेश्चन पूछा गया फिर से यहाँ पे सीएचएसएल में, तो क्वेश्चन बहुत रिपीट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाए question number six, Which state has become the country's first carbon free state, कौन सा स्टेट हो जाएगा यहाँ पे, तो हो जाएगा Himachal Pradesh state. Next question पूछा गया है who has become the first Indian to win two medals in the FIDE World Blitz Chess Championship 2022, तो कौन जीते, तो ये हो जाएगा कोनेरू हम्पी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर एट ऐसा पूछा है अटल टनल, ठीक है, वेरी अपडेटेड नाउअडेज ये, ठीक है, Atal tunnel the world longest highway tunnel connects Manali with which place, कौन से प्लेस के साथ मनाली को जोड़ता है ये, तो ये हो जाएगा लाहौली से कितने स्पीति तक, ठीक है, लाहौली से स्पीति तक ये जोड़ता है, ठीक है, मनाली To which place? Lahaul Spiti के साथ ये जुड़ता है। नेक्स्ट हो जाएगा which of the following is the classical dance form of Uttar Pradesh? तो ये हो जाएगा कथक को बोला जाता है classical dance form of Uttar Pradesh. Next question हो जाएगा which state has become the first Indian state to launch the semiconductor policy 2022 to 2020 से, मतलब पाँच साल के लिए किया गया। तो ये हो जाएगा किसने किया है? तो गुजरात स्टेट ने इसको लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया India was qualified for the World Test Championship 2021 to 2020 जो हाल ही में हो गया है, फाइनल में जो रीच किया था इंडिया ने बाय डिफीटिंग विच कंट्री, कौन से कंट्री को हरा के? तो ये हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया को हरा के गए थे एंड वहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के साथ ही हार गए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन क्या पूछा है, what is the percentage of the female workers in the total population as per 2011 census? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये हो जाएगा 25.6, ठीक है, 25.6 फीमेल एंड मेल शायद 39 पॉइंट समथिंग ऐसा कुछ होगा और 53, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 हो जाएगा which of the following personalities is associated with the musical instrument flute? तो कौन हो जाएगा? हरिप्रसाद चौरसिया एंड पन्नालाल घोष। ऑप्शन में शायद हरिप्रसाद चौरसिया दिया होगा, ठीक है। Next question, what is the lane width of the Olympic size swimming pool? ठीक है, ये बहुत ही टफ क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को कौन करेगा, ठीक है। इस क्वेश्चन जो स्विमिंग के अलावा, ठीक है, जो लोग स्विमिंग करते हैं उसके अलावा कोई किसी के वजह से ये क्वेश्चन नहीं संभव होगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा 2.5 मीटर। बहुत ही टफ क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्वेश्चन कहाँ से कहाँ से लाते हैं इससे पता नहीं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर जो 14 क्वेश्चन जो फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन ला पाए, जो फर्स्ट शिफ्ट के आज के फोर्थ अगस्त 2023 के एससीएचएल के एग्जाम के क्वेश्चन है एंड ये क्वेश्चन अगले दिन के जो एग्जाम होने वाला है 2022 अगस्त तक, तो उसमें बहुत क्वेश्चन इससे रिपीट हो सकता है, ठीक है। तो ज़रूर देखिएगा इसको, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा अपकमिंग सभी जो शिफ्ट के लिए। तो चलिए आज इतना ही रखते हैं, अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और क्या करना, कॉमेंट एंड शेयर ज़रूर।